सुप्रभात सभी विद्यार्थियों को RCI education hub Bansur में आप सभी का स्वागत है। आज अपन हिंदी साहित्य में अगली कवि यानी अंतिम कवि naresh mahata के जीवन के ऊपर बात करेंगे। naresh mahata जो अपने पाठ्य पुस्तक के अंतिम कवि हैं, इसके बाद अपना काव्य कंप्लीट होता है। तो naresh mahata वैज्ञानिक युग के यानी एक प्रयोगवादी युग के दूसरे तार सप्तक के कवि माने जाते हैं। तो ये चीज़ अपन को सप्रसंग व्याख्या में भी काम आएगी कि naresh mahata कौन से युग के कवि हैं। naresh mahata प्रयोगवादी युग के दूसरे तार सप्तक के कवि हैं। बात करते हैं इनके जीवन परिचय के ऊपर। ध्यान रखना, जीवन परिचय और साहित्यिक परिचय दोनों अलग-अलग होते हैं। तो अपन सबसे पहले इसके जीवन परिचय के ऊपर बात करेंगे। तो देखिए, naresh mahata के जीवन परिचय में बात करते हैं तो इनका जन्म 15 फरवरी सन 1922 में मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र के शाजापुर कस्बे में इनका जन्म हुआ। कब हुआ? 15 फरवरी सन 1922 को। कहाँ पर? मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र के शाजापुर कस्बे में इनका जन्म हुआ। आपकी शिक्षा यानी इनकी शिक्षा माधव कॉलेज उज्जैन में हुई। ठीक है, स्नातकोत्तर उपाधि यानी एमए की जो उपाधि है वो हिंदी विषय के साथ बनारस हिंदू विश्वविद्यालय से प्राप्त की। यानी एमए इन्होंने कहाँ से किया? बनारस हिंदू विश्वविद्यालय से। उसी समय इनके अध्ययन के दौरान ही सन 1942 में महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ था और 1942 में तो ये आंदोलन पूर्ण रूप से सक्रिय हो गया था। और उसी 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन में कवि ने अपना सक्रिय भूमिका अदा की, यानी सक्रिय रूप से इन्होंने भाग लिया। रेडियो इलाहाबाद में आप कार्यक्रम अधिकारी के पद पर भी रहे। अज्ञेय द्वारा संपादित दूसरे तार सप्तक के कवि के रूप में जाने जाते हैं। ये बात मैंने पहले ही समझाई थी, कौन से सप्तक के कवि हैं? दूसरे तार सप्तक के कवि हैं, क्योंकि सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय ये प्रयोगवाद के जनक माने जाते हैं। तो सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय ने एक पत्रिका शुरू की थी, तार सप्तक पत्रिका, जो 1943 में शुरू की थी। तो 1943 में तो अज्ञेय द्वारा प्रथम तार सप्तक निकाला गया था। फिर उसके कुछ दिनों बाद यानी कुछ समय बाद उन्नीस सौ इक्यावन के आसपास इन्होंने अज्ञेय ने दूसरा तार सप्तक प्रकाशित किया और naresh mahata उसी दूसरे तार सप्तक के कवि हैं, दूसरे तार सप्तक के कवि माने जाते हैं। तार सप्तक क्या होता है? ऐसी पत्रिका जिसमें सात कवियों की सात रचनाओं को सम्मिलित किया जाता था। तो ये दूसरे तार सप्तक के कवि माने जाते हैं naresh mahata. इनका मृत्यु की बात करते हैं या इनका निधन सन 2000 में इनका निधन हो गया था। ये तो इनका जीवन परिचय भाई। अब बात करते हैं इनके साहित्यिक परिचय के ऊपर। तो देखिए साहित्यिक परिचय में आपको पहली लाइन तो यही लिखनी है, naresh mahata प्रयोगवादी युग के दूसरे तार सप्तक के कवि माने जाते हैं। ठीक है, naresh mahata एक ऐसे कवि हैं जिन्होंने अपने कवित्व को सदैव मतवादी संकीर्णता से बचाए रखा। यानी लोगों की जो संकुचित विचार हैं, संकीर्ण का मतलब संकुचित विचार, छोटे विचार, उन छोटे विचारों से अपने आप को बचा कर रखा। इसलिए सदैव मतवादी संकीर्णता से अपने आप को बचाए रखा। यही कारण है कि इनकी कविताएं आधुनिक होते हुए भी आधुनिकता का ढिंढोरा पीटती हुई नजर नहीं आती है। यानी वर्तमान समय से इन कविताएं संबंध रखती हैं और वर्तमान समय से अपना संबंध रखते हुए भी इनकी कविताओं में कहीं कोई भारी आडंबर नजर आता ही नहीं है। यानी भारी आडंबर तो इन्होंने बिल्कुल प्रकट किया ही नहीं। इनके द्वारा जो प्रमुख काव्य रचनाएं यानी इनकी साहित्यिक रचनाएं, उसके ऊपर बात करें उससे पहले अपन इसके कुछ शिल्प सौंदर्य के ऊपर बात करते हैं। यानी naresh mahata का जो शिल्प सौंदर्य है वो कैसा है। पैराग्राफ चेंज करके अभी तो बताया था मैंने इसका भावात्मक पक्ष, अब इसका कलात्मक पक्ष। इनकी कविताएं सरलता, सरसता यानी रस, रस से परिपूर्ण नजर आती हैं। सरल सीधे बिंबों का प्रयोग किया है, यानी प्रतीकात्मक शब्दावली का इन्होंने अपनी काव्य रचनाओं में उपयोग किया है। मानवीकरण, उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, इस प्रकार के अलंकारों की छटा इनके काव्य रचनाओं में नजर आती है। रागात्मकता, संवेदना एवं उदारता आदि सृजना के मूल तत्वों का प्रयोग किया है। यानी अपनी काव्य रचनाओं में रागात्मक भावना, संवेदनात्मक भावना, उदार की भावना, ऐसी भावनाओं को कवि ने अपनी काव्य रचनाओं में इनका समावेश किया है। तो इस दृष्टि से देखें तो इनका जो भावात्मक पक्ष जितना श्रेष्ठ नजर आता है, यानी इनका जो भावात्मक पक्ष श्रेष्ठ है उतना ही इनका कलात्मक पक्ष भी श्रेष्ठ माना जाता है।
इसलिए इनका भावात्मक और कलात्मक दोनों ही दृष्टियों से इनकी काव्य रचनाएं सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। इनकी कविताओं में संस्कृतनिष्ठ भाषा का प्रयोग मिलता है, यानी तत्सम युक्त शब्दावली नजर आती है। तत्सम युक्त शब्दावली इसलिए नजर आती है क्योंकि इन्होंने अपनी काव्य रचनाओं में संस्कृतनिष्ठ भाषा का उपयोग किया है। अब लास्ट में इनकी प्रमुख जो साहित्यिक रचनाएं वो लिखनी है जो मैंने बीच में छोड़ दिया था। तो देखिए इनकी जो प्रमुख काव्य रचनाएं, उन काव्य रचनाओं में बात करें या इनके काव्य संग्रह हैं चैत्या, प्रवाद प्रभव, ठीक है, अरण्या, पुरुष आदि इनकी काव्य रच काव्य संग्रह। इसके अलावा इनकी और भी कुछ कविताएं हैं, इनकी काव्य रचनाएं जैसे वन पाखी सुनो, वन पाखी सुनो, बोलने दो चीड़ को, बोलने दो चीड़ को, मेरा समर्पित एकांत, ठीक है, उत्सवा तुम मेरा मौन हो, संशय की एक रात, महाप्रस्थान, ठीक है, और सबरी, ये इनकी प्रमुख कविताओं के नाम हैं। ये तो थी इनकी पद रचनाएं यानी इनकी प्रमुख काव्य रचनाएं। इसके अलावा इन्होंने कुछ गद्य रचनाओं का निर्माण भी किया है, अर्थात कुछ काव्य रचनाओं के साथ साथ इन्होंने अपने जीवन में उपन्यासों का निर्माण भी किया है। तो उपन्यास इन्होंने लिखे हैं जैसे धूमकेतु एक श्रुति, धूमकेतु एक श्रुति, यह पथ बंधु था, यह पथ बंधु था, धूमकेतु एक श्रुति, नदी यशस्वी है, दो एकांत, ठीक है, प्रथम फाल्गुन, डूबते मस्तूल तथा उत्तर कथा, ये इनके प्रमुख उपन्यास हैं। इन उपन्यासों के अलावा इन्होंने दो कहानी संग्रह और दो एकांकी संग्रह भी प्रकाशित किए हैं। तो इस दृष्टि से ये कवि के साथ साथ एक अच्छे लेखक भी माने जाते हैं। तो एक अच्छे साहित्यकार के रूप में इन्होंने अपना योगदान प्रदान किया है। इंदौर से प्रकाशित होने वाला दैनिक समाचार पत्र चौथा संसार। अब देखो, कवि के साथ साथ एक अच्छे लेखक भी थे और एक अच्छे लेखक के साथ साथ एक अच्छे संपादक के रूप में भी इन्होंने अपना योगदान प्रदान किया है। तो एक दैनिक पत्रिका निकलती थी इंदौर से, चौथा संसार, उसका संपादन कार्य भी इन्होंने किया। साहित्य अकादमी द्वारा इन्हें सन 1988 में पुरस्कृत किया गया। इसके साथ साथ इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार से भी सन उन्नीस सौ बानवे में सम्मान सम्मानित किया गया। तो इस दृष्टि से इन्हें विभिन्न पुरस्कारों से सम्मानित भी किया गया। naresh mahata वर्तमान समय में आधुनिक काल के प्रयोगवादी युग के सर्वश्रेष्ठ कवि के रूप में जाने जाते हैं। ठीक है, तो ये तो था इनका व्यक्तित्व कृतित्व, यानी naresh mahata का साहित्यिक परिचय, यानी इनका व्यक्तित्व और कृतित्व। ठीक है, अब बात करेंगे इनके प्रमुख काव्य रचनाओं के ऊपर, यानी इनकी जो प्रमुख काव्य रचनाएं हैं वो कौन-कौन सी हैं, तो इनकी प्रमुख काव्य रचनाओं के ऊपर बात करेंगे। तो आपकी पाठ्य पुस्तक में इनकी तीन काव्य रचनाएं दी हैं, किरण धेनुएं, विडंबना और एक बोध। ठीक है, इस तरह से तीन छोटी-छोटी कविताएं और तीनों कविताओं में कहीं ना कहीं इन्होंने प्रतीकात्मक शब्दावली का उपयोग करते हुए अपनी काव्य रचनाओं का निर्माण किया है। तो प्रतीकात्मक शैली इनकी काव्य शैली मानी जाती है। कहीं ना कहीं प्रतीकों के माध्यम से पाठक को कुछ न कुछ दिशा निर्देश प्रदान किए है। तो naresh mahata ने अपने जीवन में किसी न किसी रूप से पाठक के मन को झकझोरा है। इनकी कविताएं पाठक के मन तक सीधी सीधी पहुंचती हैं। ठीक है, ये है इनका साहित्यिक परिचय। इस दृष्टि से।